नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रपत्र पाँच को कैसे भरते हैं, उसको edit कैसे करते हैं। इसके लिए वही सेम process ब्राउज़र में जाकर हमको स्कूल आईडी से लॉगिन करना है। प्रपत्र पाँच जो होता है वो विद्यार्थी की सारी डिटेल्स उसमें होती हैं। विद्यार्थी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। हमें उसको बिल्कुल सही रखना अति आवश्यक होता है। अगर कोई त्रुटि रह गई तो हम उसको edit के माध्यम से उसको सुधार भी सकते हैं। नए विद्यार्थियों का हमें प्रपत्र पाँच भरना होता है। इसके लिए हम student टैब पर क्लिक करेंगे। student टैब पर क्लिक करने के बाद में edit student detail format पाँच या प्रपत्र पाँच, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। edit student detail format पाँच, यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे कि बच्चे जितने भी हमारे विद्यालय में बच्चे पढ़ते हैं, ऊपर नोट दे रखा है, इसको भी एक बार आपको पढ़ लेना है कि आपके वेब ब्राउज़र में पॉपअप ओपन किया हुआ होना चाहिए और ये सारी चीज़ें हैं, आप एक बार इसको ध्यानपूर्वक निर्देशों को पढ़ लेंगे। अब हमें प्रपत्र पाँच को edit करने के लिए या भरने के लिए सबसे पहले हमें सेशन सेलेक्ट करना होगा। तो जिस भी सेशन में आप चाहें सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद क्लास को सेलेक्ट करनी पड़ेगी और क्लास के बाद सेक्शन को। तीनों चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद में आपको शो पर क्लिक करना है। जब हम शो पर क्लिक करेंगे तो संबंधित क्लास के जितने भी बच्चे हैं सबकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी, जिसमें सारी डिटेल्स होंगी, S R number, name, father's name, mother's name, caste category, gender, D O B, mobile number. और लास्ट में आप देख रहे होंगे एक एक्शन है, इसमें एक लोगो बना हुआ है, एक पेन का लोगो और कागज़ का लोगो। ये अगर आप पहले चेक कर लेंगे कि बच्चे की डिटेल सही है या नहीं है, अगर ये सारी चीज़ें खाली हैं तो आप इसको भर देंगे। अगर आपको edit करना है तो आपको इस बटन पर जो लास्ट में एक्शन बटन दे रखा है इस बटन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे मैं इस student के format5 को, डिटेल्स को edit करना चाहता हूँ तो मैंने एक्शन वाले बटन के edit को दबाया। तो अब आप देख सकते हैं कि अब अब हम इसमें सारी चीज़ें भर सकते हैं या अगर गलत भरी गई हैं तो उनको सही कर सकते हैं। एस आर नंबर, नेम में कोई मिस्टेक है या नाम बदलना चाहते हैं तो आप इसमें भर सकते हैं। फादर्स नेम, मदर्स नेम, जो भी कैटेगरी है आप बच्चे की संबंधित कैटेगरी को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके जेंडर को सेलेक्ट कर लेंगे कि बच्चा गर्ल है या बॉय है या ट्रांसजेंडर है। आपको तीनों ही ऑप्शन दे रखे हैं। डीओबी में आप बच्चे की जो एसआर में है वही डीओबी आपको इसमें भरनी है और mobile नंबर। ये सारी चीज़ें आप भरने के बाद जब आप कंफर्म हो जाएं कि हमने सारी चीज़ें बच्चे की बिल्कुल सही सही भर दी हैं, एसआर से मिलान करके भरी हैं, तब आपको अंतिम में एक्शन में उसी प्रकार दो बटन दिखाई देंगे। ऊपर सेव का बटन है और नीचे क्रॉस है। अगर आप edit करी हुई चीज़ों को सेव नहीं करना चाहते तो आप इस क्रॉस को क्लिक करेंगे। अगर सेव करना चाहते हैं तो ऊपर जो फ्लोपी का लोगो बना हुआ है सेव का ऑप्शन, उसको आप दबाएंगे तो संबंधित बच्चे की सारी डिटेल सेव हो जाएंगी। आप दोबारा भी अगर इसको edit करना चाहें तो सेम process से यहाँ से edit को दबाएंगे। edit को दबाने के बाद में सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी, आप उनमें edit कर सकते हैं और फिर लास्ट में जाकर उसको सेव कर सकते हैं। इसी प्रकार अगर आप क्लास बदलना चाहें तो आप यहाँ से क्लास भी बदल सकते हैं, सेशन भी बदल सकते हैं। तो ये बदलने के बाद में संबंधित क्लास के बच्चे आ जाएंगे और आपको जिस भी बच्चे का चेंज करना है एक्शन में जाकर इस लोगो पर क्लिक करेंगे तो उसी process के माध्यम से किसी भी क्लास के बच्चे का आप भर सकते हैं। नीचे ये सारी चीज़ें भरने के बाद में आपको लॉक भी करना होता है। लॉक करने के बाद में आपकी दिनांक भी आ जाएगी और इसका हम प्रिंट भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये क्लास फोर का मैंने प्रिंट प्रीव्यू लिया है तो इसमें सभी बच्चों की सारी डिटेल आ जाएंगी। आप इसको प्रिंटर के माध्यम से प्रिंट करके एसआर रजिस्टर से मिलान कर सकते हैं। अगर किसी बच्चे की कोई त्रुटि रह गई तो उसको टिक करके shaladarpan portal में आकर उसको सुधार सकते हैं। यह एक महत्वपूर्ण दस्तावेज़ होता है।
अति आवश्यक दस्तावेज़ होता है प्रपत्र पाँच, इसलिए इसकी entry हमेशा हमें शुद्ध रखनी चाहिए। एस आर और इन दो, इन दोनों की जो भी इंफॉर्मेशन है बिल्कुल सेम होनी चाहिए। अगर कोई डिफरेंस है तो आप यहाँ पर उसको आसानी से बदल सकते हैं। प्रिंट करने के लिए आप अपने लैपटॉप या प्रिंट लैपटॉप और प्रिंटर के माध्यम से इस ऑप्शन से आप प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंट करने के बाद में संबंधित कक्षा अध्यापक या एसआर प्रभारी उसको सभी बच्चों की, सभी कक्षाओं के बच्चों का मिलान कर लेंगे और उसके बाद सही कर देंगे। तो ये तरीका हो गया, आप आसानी से किसी भी बच्चे का प्रपत्र पाँच को भर सकते हैं और edit कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और कोई भी समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या रख सकते हैं, आपकी समस्या का तुरंत ही समाधान किया जाएगा। धन्यवाद।